StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study iq में। मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। मित्रों, सबसे पहले तो आप सभी को दिवाली की शुभकामनाएं। I wish that you and your family have a very happy and prosperous Diwali and a safe Diwali too, right? With that note, चलिए आज की हमारी चर्चा शुरू करते हैं। आज हमारी डिस्कशन होने वाली है हाथियों के बारे में। बहुत ही दिलचस्प और इंटरेस्टिंग आपको फैक्टॉइड्स मिलेंगे रिगार्डिंग elephants. आप खबर देख सकते हो यहाँ पे डिस्कशन क्यों हो रही है, क्योंकि हाल ही में Uttar Pradesh में सेकेंड elephant reserve घोषित कर दिया गया है। Terai elephant reserve बनेगा इन खेरी सून, लखीमपुर खेरी के आसपास एक सेकेंड elephant reserve बन रहा है Uttar Pradesh में। तो आज हम लोग यहाँ पे elephant रिजर्व्स के बारे में बात करेंगे, elephant रिजर्व्स का मतलब क्या होता है, और यहाँ पे आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज पता चलेगी कि how to prepare any topic. देखिए, ये तो छोटा सा न्यूज है, इस न्यूज के ऊपर तो हम लोग डिस्कशन करेंगे ही करेंगे। इन जनरल हम लोग elephant रिजर्व्स के बारे में डिस्कशन करेंगे, लेकिन हम लोग प्रिडोमिनेंटली यहाँ पे डिस्कशन करेंगे at length about the elephants, right? Elephants का स्टेटस क्या है इंडिया में, कितने elephants है, क्या elephant की कंजर्वेशन हो रही है, क्या उनके नंबर बढ़ रहे हैं पिछले सालों में, अगर बढ़ रहे हैं तो क्यों बढ़ रहे हैं, अगर नहीं बढ़ रहे हैं, घट रहे हैं तो क्या प्रॉब्लम है, किस तरह के इनिशिएटिव्स है सरकार की तरफ से, और कुछ interesting facts about elephant in general, ये भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। क्या खतरा है उनके हैबिटेट को, all these things would be discussed here. तो ये सारी चीजें आपको पता चलेगी in this particular video. To get to know all those things मेरे साथ बने रहिए study iq पे टिल द वेरी एंड। चलिए शुरू करते हैं चर्चा, लेकिन उससे पहले आपको ध्यान रखना है, हमारा सबसे बड़ा साल का सेल चल रहा है, Diwali sale is going on, जहां पे आपको हमारा जो flagship प्रोग्राम है foundation batch for your UPSC civil services preparation, उसके ऊपर भारी डिस्काउंट है। वो पूरा कोर्स आपको मिलेगा 17,499, यानी कि 17,500 में आपको पूरा यूपीएससी की प्रिपरेशन का मॉड्यूल मिल जाएगा। और आप जानते हैं कि ये आपके पास आखिरी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि हमारा जो लास्ट Batch है, it is its admission is closing on thirty first October. Already classes शुरू हो चुकी है, ओरिएंटेशन क्लास हो चुका है, कुछ क्लासेस चल रही है, आप शेड्यूल वगैरह देख सकते हो वहां पे। बट जो भी क्लासेस आपकी मिस हुई है, you can see the recorded classes, but remember this is the date. और इस प्राइस में आपको क्या क्या मिलेगा, इस प्राइस में आपको पूरा comprehensive पैकेज मिलेगा, 900 घंटों से ज़्यादा लाइव आपकी क्लासेस चलेंगी, वन टू वन मेंटरशिप है, ग्रुप मेंटरशिप है, एवरीथिंग, द होल शिबैंग। इसी में आपकी Test Series भी मिल जाएगी। अगर आपको ये प्राइस चाहिए तो आपको एक काम करना है, you have to use my code Rahul live. जब भी आप चेकआउट करोगे, वेबसाइट हो या फिर आप हो वहां पे, you have to use this particular code, so do it. ध्यान रखिएगा ये आपको वैलिड है केवल 26 अक्टूबर तक। इसके अलावा अगर आपने अपना ऑप्शनल चूज नहीं किया तो ऑप्शनल के लिए भी हमारे यहाँ पे दिवाली सेल चल रहा है। 4 optionals are starting very soon. There is history, there is political science, sociology and geography. तो चार ऑप्शनल्स है, इनकी तारीखें भी आपको दी गई है। इस पे भी भारी डिस्काउंट है, यानी कि अगर आप एक पूरा पैकेज लोगे तो साढ़े सत्रह हजार और दस हजार, यानी कि साढ़े सत्ताईस हजार में पूरी आपकी ऑप्शनल प्लस General Studies की प्रिपरेशन हो जाएगी, what ever optional you choose. और उस पर भी आपको वो ऑफर मिलेगा अगर आप मेरा कोड इस्तेमाल करोगे Rahul live, and it is valid only till twenty six October. Remember this, right?
तो enrol as soon as possible. Diwali offer है तो दिवाली के दौरान कुछ अच्छा काम कीजिएगा and enrol for it as soon as possible. चलिए चर्चा पे चलते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया खबर क्या है, Uttar Pradesh का सेकेंड elephant reserve आ रहा है। हाल ही में MoEFCC, आपको ध्यान रखना है नोडल एजेंसी कौन है, MoEFCC, ministry of environment forest and climate change. इन्होंने अप्रूव किया है Terai Elephant Reserve को। So TER would be set up in and around the Lakhimpur Kheri district. अब इसका प्रपोजल अप्रैल में गया था, दुधवा टाइगर रिजर्व की अथॉरिटीज ने एक प्रपोजल दिया था MoEFCC को अप्रैल 2022 में, जिसको फाइनली अप्रूव किया गया और जल्द ही ये थर्टी थर्ड टाइगर, टाइगर नहीं elephant reserve बनेगा इंडिया में, right. So this would be thirty third elephant reserve. In fact Uttar Pradesh का ये दूसरा elephant reserve बनेगा। इससे पहले भी शिवालिक, शिवालिक elephant reserve है which, uh, which passes through Saharanpur and Bijnor district. 2009 में ही शिवालिक elephant reserve बना था, तो अभी ये दूसरा elephant reserve बनेगा Uttar Pradesh में। और आपको ध्यान रखना है ये जो Terai Elephant Reserve है इसका एरिया किन किन दूसरे एरिया से गुजरता है, it would be approximately more than 3000 square kilometre area elephant reserve, Pilibhit tiger reserve, Dudhwa national park, Kishanpur wild life sanctuary और साथ ही साथ कतर्निया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इन चारों एरियाज में, इन चारों प्रोटेक्टेड एरियाज से ये पास होता है। So a huge area is going to be declared as elephant reserve. अब हम लोग थोड़ी देर में बात करेंगे elephant reserve क्या होता है specifically, but this is the second elephant reserve of Uttar Pradesh. अगर हम लोग मैप देखें elephant रिजर्व्स की, ये है 33 elephant reserves of India और यहाँ पे आप देख सकते हो, uh, this is basically the Terai elephant reserve which is declared now. लेकिन अगर आप देखोगे इस पर्टिकुलर मैप से, मैं चाहता हूं कि एस्पिरेंट्स कुछ चीजें ऑब्जर्व करें। सबसे पहले हमारे पास elephant की नंबर अगर बात करें, सोलह, सोलह स्टेट्स में हमें elephants मिलते हैं, उनका रेंज है। और आप सबसे पहले ध्यान रखना है elephants आर माइग्रेटरी, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह वो मूव होते हैं, तो एक स्टेट से दूसरी स्टेट या फिर, या फिर वो मूवमेंट में रहते हैं, माइग्रेटरी स्पीशीज है। तो 16 राज्यों में उनका रेंज आता है और उनकी पॉपुलेशन, अगर हम लोग अभी की पॉपुलेशन की बात करें, 27,000 से थोड़ा सा ज्यादा है। 2017 की सेंसस में बताया गया 27,312 elephants हैं हमारे पास। लेकिन इससे पहले 2007 में, 10 साल पहले एस्टिमेट किया गया था 27,600 के आसपास। 2012 में नंबर और ज़्यादा बताया गया था, 27,785 टू 31,000, ये रेंज बताई गई थी। लेकिन अगर आप 2012 के नंबर देखें और 2017 के नंबर देखें, कहीं ना कहीं आप देख सकते हो, ऑब्जर्व कर सकते हो, नंबर्स हैव कम डाउन। अब इसके अलावा सबसे ज्यादा elephants कहां पे मिलते हैं? Remember the highest number of elephants are found in Karnataka, 6000 से भी ज्यादा है। सेकेंड स्टेट आता है असम, थर्ड स्टेट आता है Kerala, fourth is Tamil Nadu, right. लेकिन इन नंबर्स से भी ज़्यादा जनरली मुझे लगता है कि एस्पिरेंट्स को जो टॉप स्टेट है अगर वो याद रखेंगे, टॉप थ्री भी अगर आपको याद रहे तो that is more than enough. But इस मैप से आपको कुछ चीज़ ऑब्जर्व करनी है। क्यों? क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि एग्जामिनेशन में अगर आपको एग्जैक्ट नंबर्स याद नहीं आ रहे हैं तो मैप से, विजुअलाइजेशन से आप चीज़ें ऑब्जर्व कर सकते हो। elephants इंडिया में कहाँ कहाँ मिलते हैं। अगर आप पॉकेट्स की बात करें, of course towards the southern India, towards the peninsular India, you will also find towards the eastern Ghats. So basically आपके वेस्टर्न घाट्स एरिया में और आपके ईस्टर्न घाट्स एरिया में, और यहाँ पे you can find in Odisha, Chhattisgarh और नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में असम में बहुत ज़्यादा आपको elephants मिलते हैं। And towards the I would say central India और नदर्न साइड में Uttar Pradesh और उत्तराखंड में मिलते हैं। तो ये चार एरियाज है जो मैं चाहता हूं कि एस्पिरेंट इसको ध्यान रखें। क्यों? क्योंकि अगर ऑप्शनल में एलिमिनेट करने के लिए, ऑप्शंस में एलिमिनेट करने के लिए एमसीक्यू में समझ लीजिए, अगर मैंने दे दिया कि राजस्थान में मिलते हैं या फिर गुजरात में मिलते हैं या फिर सेंट्रल इंडिया में मिलते हैं जैसे मध्य प्रदेश में या फिर नदर्न साइड में भी elephant मिलते हैं, तो उसको एलिमिनेट करना है। Remember you do not find elephants here, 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 okay. So I want you to know the region, किस रीजन में elephants मिलते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया elephant किस रीजन में मिलते हैं, सेंट्रल और सदर्न वेस्टर्न घाट्स में मिलते हैं, यानी कि वेस्टर्न घाट्स में मिलते हैं, बिल्कुल नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में मिलते हैं, असम के मैं नंबर से मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा ईस्टर्न इंडिया में मिलते हैं टुवर्ड्स ओडिशा, छत्तीसगढ़ एटसेट्रा, और in some parts of northern India specially Uttar Pradesh and Uttarakhand. Uttar Pradesh में तो दूसरा elephant reserve बना हुआ है। सो इस एरिया को आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा elephants मैंने आपको बताया नंबर्स उनके कम हो रहे हैं, खतरे की घंटी बज रही है फॉर elephants, राइट। जब भी किसी भी, किसी भी प्रजाति की पॉपुलेशन पचास हज़ार से कम हो जाती है तो खतरे की घंटी बज जाती है, राइट। तो इंडिया में सत्ताईस हज़ार के आसपास है, बट पूरा वर्ल्ड ओवर हम लोग बात करें पचास से साठ हज़ार के आसपास होगी elephant की पॉपुलेशन। इसीलिए they are, they have to be protected. और हमारे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल वन में आते हैं, यानी कि उन्हें प्रोटेक्शन एक्सटेंसिवली अवेलेबल है। इसके अलावा अपेंडिक्स वन में जो साइट्स का है, CITES is convention on international trade in endangered species of flora and fauna, हम लोगों ने इसके ऊपर चर्चा की थी। इसके भी अपेंडिक्स वन में आते हैं, यानी कि प्रोटेक्टेड है। अब प्रोटेक्टेड क्यों है लॉजिकली आप जैसे सोचोगे सर elephant इतना प्रोटेक्टेड क्यों है, elephant को क्या खतरा है? आपने देखा होगा elephant के जो टस्क होते हैं, आइवरी टस्क, सो उनकी पोचिंग चलती है, उसके चलते बहुत सारे elephants को मार गिराया जाता है, इसकी इलीगल ट्रेड भी चलती है, ये आप जानते हैं, राइट। इसके अलावा ये एंडेंजर्ड लिस्ट में आता है, इसको भी ध्यान रखना है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में it comes under the endangered category. इसके अलावा elephants को प्रोटेक्ट करना बहुत जरूरी हो जाता है। हम लोग हमेशा कहते हैं कि बायोडाइवर्सिटी में अगर एक स्पीशीज खत्म हो रहा है तो हम लोग भी अपने एक्सटिंक्शन की तरफ मूव जरूर हो रहे हैं। और elephant तो कीस्टोन स्पीशीज में आते हैं। कीस्टोन स्पीशीज का मतलब क्या है? कीस्टोन क्या होता है? अगर आप किसी भी आर्किटेक्चर की बात करें, आर्किटेक्चर में एक कीस्टोन होता है, अगर आप वो स्टोन हटा दे तो पूरी की पूरी बिल्डिंग धंस सकती है। तो कीस्टोन स्पीशीज में आते हैं elephant. elephant का बहुत ही इंपॉर्टेंट काम होता है। अगर आप सोच रहे हो सर elephant कैसे कीस्टोन स्पीशीज हो जाते हैं, देखिए इन जनरल नॉर्मली elephants भारी होते हैं, राइट, काफ़ी वेट होता है, तो जब वो मूव होते हैं फॉरेस्ट से तो फॉरेस्ट को भी वो तहस नहस करते हैं। अब आपको लग रहा होगा यार सिर्फ हाथी तो फॉरेस्ट की बर्बादी कर रहे हैं, बट वो नेचुरल इकोसिस्टम का भाग है। जब वो फॉरेस्ट को ट्रैम्पल करते हैं, फॉरेस्ट की थोड़ा सा बर्बादी करते हैं, तो दूसरे छोटे मोटे प्राणियों के लिए चीज़ें अच्छी हो जाती है। इसके अलावा जहाँ पे हाथी होते हैं वहाँ पे पानी होना चाहिए, तो पानी के सोर्स भी बनाते हैं। हाथियों का इतना वेट है तो जो छोटे छोटे गड्ढे बनते हैं जहाँ पे पानी स्टोर होता है, that would be a very important water source for the smaller animals. तो ये कुछ एग्जाम्पल है जैसे वो की स्टोन स्पीशीज है। इसके अलावा काफ़ी खतरे में है elephants, मैंने आपको बताया, जैसे अफ्रीका की बात करें या फिर दूसरी जगह की elephants की बात करें, इंडिया में भी होता ही है। इलीगल उनकी पोचिंग चलती है, specially for their body parts. High demand of ivory, right, ivory यानी हाथी की जो टस्क होते हैं उसकी इलीगल ट्रेडिंग होती है, राइट। इसके अलावा जब हम लोग बात करें पूरे विश्व में कितनी पॉपुलेशन है elephants की, अराउंड फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड, जिसमें से अप्रोक्सीमेटली 50 से 60% आपको इंडिया में ही मिलेंगे। यानी कि अगर हम लोग 50 से 60 पकड़े इंडिया में, मैंने आपको पॉपुलेशन बता दिया अराउंड 27,000, जिसमें मैंने आपको बताया highest 6,000 are found in Karnataka. तो ये आपको याद रखना है, right. So do not forget about this particular facts. कुछ नंबर्स है, अगर आपको वेग नंबर्स भी याद रहेंगे that is also more than enough. So India में बहुत सारे elephant मिलते हैं, इंडिया के अलावा African elephants are also very well known. Apart from that, elephant हाथी हमारा नेचुरल हेरिटेज एनिमल है, जिसको घोषित किया गया था 2010 में, और हम लोग हर साल अगस्त 12 तारीख को वर्ल्ड elephant डे सेलिब्रेट करते हैं। वर्ल्ड elephant डे के दिन अगस्त ट्वेल्थ को world elephant day to spread awareness कि उसकी कंजर्वेशन क्यों ज़रूरी है, क्या प्रॉब्लम्स चल रही है, कंजर्वेशन के प्रति इंफॉर्मेशन शेयरिंग होती है। साइट्स के साथ हमारी काफ़ी अच्छी अच्छी पॉलिसीज कोलैबोरेशन चलती हैं with CITES to protect these elephants, right. इसके अलावा a very important thing, elephant reserve क्या होता है। जब अब देखिए एक चीज को elephant reserve घोषित कर दिया तो क्या इसका मतलब है कि कुछ स्पेसिफिक एरिया है जहां पे लोग जा ही नहीं पाएंगे? ऐसा नहीं है। आपको ध्यान रखना है, अगर हम लोग इसको कंपेयर करें with tiger reserve, tiger reserve या फिर समझ लीजिए मैं एक नेशनल पार्क की बात करूं, तो आपने देखा होगा नेशनल पार्क या फिर टाइगर रिजर्व में जनरली एक कोर जोन होता है, यानी कि बीचों बीच कोर जोन होता है जहां पे कुछ भी अलाउड नहीं होता है except for R and D. Core zone के बाद आपको बफर जोन मिलता है, right, you find the buffer zone. Buffer zone में कुछ एक्टिविटीज हो सकती है, then eventually you will get the transition zone, और इस ट्रांजिशन जोन में आपको हैबिटेशन भी अवेलेबल होती है। लेकिन elephant reserve टेक्निकली कुछ इस तरह का नहीं बना होता है। elephant reserve का मतलब ये नहीं है कि ह्यूमन यूज, ह्यूमन हैबिटेशन वहां पे ना हो, ऐसा नहीं है। Please remember this, human habitation हो सकता है, ह्यूमंस वहां पे रह सकते हैं। अब इसका मतलब क्या है कि कोई स्पेसिफिक या फिर कोई, कोई कोर जोन नहीं बनता है, और इसी वजह से हम लोग कहते हैं कि elephant reserve जब आता है तो it is not technically legally protected area. लेकिन आपने देखा कि जो Terai Elephant Reserve है It spans other protected zones, यानी कि दुधवा नेशनल पार्क हो गया, दूसरे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हो गए, तो वहाँ पे जो प्रोटेक्टेड एरिया से प्रोटेक्टेड जोन्स है वहाँ पे उन्हें बिल्कुल एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन मिलती है। But in general elephants are migratory species, तो जब elephant reserve बन जाता है तो वहाँ पे एक्स्ट्रा कंजर्वेशन के मीन्स आ जाते हैं, यानी कि हमारा ऑलरेडी प्रोजेक्ट elephant चल रहा है तो उसके तहत उसके तहत ज़्यादा मॉनिटरिंग होती है, ज़्यादा रिसोर्सेज जाएंगे, ज़्यादा अवेयरनेस होगी। तो that is the meaning of elephant reserve. Remember that अगर मैं एक स्टेटमेंट दे दूं elephant reserve में ह्यूमन हैबिटेशन हो ही नहीं सकती है, गलत स्टेटमेंट होगा। क्लियर? elephant reserve में क्या कोई कोर रीजन होता है, कोर जोन होता है, कोर रीजन? नो। अगर वो किसी दूसरे प्रोटेक्टेड जोन में आता है तो वहां पे तो होगा ही होगा। Please try to understand this, right. अब इसके अलावा इन जनरल elephants के बारे में हमें कुछ जानने की जरूरत है, क्योंकि देखिए सवाल ऐसे भी आ चुके हैं। मुझे याद है आई थिंक 2019 या 2020 में एक टिपिकल सवाल आ गया था elephant के ऊपर कि elephant के सिस्टम के ऊपर, तो इस तरह के भी सवाल आते हैं। That's why you have to prepare any topic extensively. अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा, सर आपने हाथियों के बारे में तो बता दिया, लेकिन इतने सारे जानवर होते हैं तो क्या मैं सभी जानवरों के बारे में इतना एक्सटेंसिवली पढ़ूंगा? ऐसी ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले तो Current Affairs से कनेक्ट करना है। उसके अलावा हमारे देश में किसी भी अगर स्पीशीज को, किसी भी एनिमल को प्रोटेक्शन मिली, जैसे कि टाइगर, आपको पढ़ना पड़ेगा, टाइगर रिजर्व के बारे में पढ़ना पड़ेगा, टाइगर की पॉपुलेशन कैसे गिनी जाती है, टाइगर सेंसस क्या होता है, elephant हो गया, राइनोसोरस हो गया, इंडियन राइनो मिशन भी चला, राइनो विजन है, तो इन चीज़ों के ऊपर आपको फोकस करना है, वहां पे आपको एग्जॉस्टिवली पढ़ना है। इसके अलावा कनेक्टेड विद Current Affairs. देखिए elephants होते क्या हैं? elephants मैंने आपको बताया कीस्टोन स्पीशीज होते हैं। क्यों होते हैं, राइट? क्योंकि मैंने आपको बताया दूसरी प्रजातियों को काफी मदद करते हैं, जैसे by trampling the forest, by creating water sources, they become keystone species. इसके अलावा मोस्टली they are great wanderers, मैंने आपको बताया एक जगह से दूसरी जगह झुंड में घूमते हैं। इसके अलावा elephants बहुत ज्यादा ग्रासेस वगैरह कंज्यूम करते हैं एंड व्हेन दे एक्सक्रीट, जो डंग आता है उस डंग की वजह से दे डिस्पर्स जर्मिनेटिंग सीड्स, साथ ही साथ it also becomes a very good means of organic fertiliser, right. इसके अलावा Indian elephants they normally feed on grasses, grasses को वो लोग कंज्यूम करते हैं, ट्री बार्क को भी खाते हैं, लीव्स, स्मॉल स्टेम्स। बट अगर हम लोग कमर्शियल क्रॉप्स की बात करें तो इससे कभी कभार खतरा होता है, अगर elephants एग्रीकल्चर लैंड पे आते हैं तो बहुत तहस नहस बर्बादी कर देते हैं, because they also feed on bananas, rice and sugar cane. और एक और चीज़ है elephants के बारे में बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़, जहां पे आपको elephant का झुंड मिलेगा, इसका मतलब है कुछ किलोमीटर के रेंज में आपको पानी का अच्छा फ्री फ्रेश वाटर का सोर्स जरूर मिलेगा। क्यों? क्योंकि elephants दिन में कम से कम एक बार पानी पीते हैं और वो उसी उन्हीं जगह पे मूव होते हैं जहां पे फ्रेश वाटर के सोर्सेस है। अगर आप कहीं पे ट्रैकिंग वगैरह गए हो तो आपके पास पानी खत्म हो गया, अगर आपने गलती से हाथी देख लिया तो हाथी को देखकर तो भाग जाओगे, बट ये समझना है कि अगर हाथी है तो आसपास में कहीं ना कहीं फ्रेश वाटर सोर्स आपको जरूर मिलेगा। Just a life hack, right.
इसके अलावा अगर हम लोग elephants के सोशल स्ट्रक्चर को देखें, उनकी, उनके बर्थ रेट को देखें, तो उन्हें प्रोटेक्ट करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। क्यों? Elephant of course by the size itself बड़े होते हैं, बहुत वेट होता है। इसका मतलब है उनकी जो प्रेगनेंसी होती है अमोंग द मैमल्स, उनकी प्रेगनेंसी और the gestation period is very high. 22 महीने की उनकी प्रेगनेंसी पीरियड और द गेस्टेशन पीरियड होता है। जैसे ह्यूमंस में कितना, 9 महीने, right, woman carries a baby for 9 months, 9 month, 9 महीने का डिलीवरी होती है। वैसे ही elephants में प्रेगनेंसी चलती है 22 महीनों के, मतलब क्वाइट लॉजिकल भी है। क्यों? क्योंकि जब elephant काफ, elephant का जो बच्चा पैदा होता है तो उसका वेट एक्सटेंसिव होता है। ह्यूमन बेबीज देखिए, मैं कहूँगा 3 किलो, 4 किलो, मैक्स 5 किलो, राइट। लेकिन अगर आप बात करोगे elephant के काफ की, elephant का बच्चा जब पैदा होता है ऑन एन एवरेज 110 से 120 केजी का वो elephant का काफ होता है। और इतना वेट अगर गैदर होना है, अगर बिल्ड होना है तो 22 महीने लगते हैं, इसको ध्यान रखना है आपको, राइट। इसके अलावा elephants को बचाना बहुत ज़रूरी क्यों होता है? क्योंकि उनकी बर्थ रेट काफ़ी लो होती है, क्योंकि एक तो यार गेस्टेशन पीरियड इतनी ज़्यादा है। इसके अलावा जो फीमेल्स हैं they give birth every 4 to 5 years, और उनके प्रोडक्टिव ईयर्स कितने होते हैं? Females mature early 6 to 10 years में मैच्योर होते हैं, लेकिन मेल्स थोड़ा सा लेट मैच्योर होते हैं। मेल elephants 8 टू 12 ईयर्स में मैच्योर होते हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना है जो मेल elephant है ऑल दो 8 टू 12 ईयर्स में मैच्योर होते हैं, लेकिन उन्हें लड़ना पड़ता है, जैसे, जैसे झुंड के साथ लड़ना होता है। क्यों? क्योंकि जो elephant का सोशल स्ट्रक्चर ऐसा बना हुआ है कि झुंड जो होता है वो एडल्ट फीमेल्स का ग्रुप होता है। नॉर्मली क्या होता है, मेल्स आर लोनर्स, वहां पे male elephants are loners. Adult females का ग्रुप या फिर झुंड में जाते हैं, अडल्ट फीमेल्स प्लस जो बच्चे होते हैं वो एक झुंड में घूमते हैं, और जो इंडिविजुअल मेल elephants होते हैं they are more like loners. तो so they have to struggle, they have to compete with other females. और नॉर्मली ये कहा जाता है कि male elephants can mate in their mid twenties. और अगर हम लोग elephants के लाइफ स्पैन की बात करें कितना होगा यार, आपने अगर सुना है 100 साल 120 साल, ऐसा नहीं है। इंडियन elephants का एवरेज अगर लाइफ में आपको बताऊं, सो आई वुड से 48 से लेकर 70 इयर्स तक इनकी एवरेज एज कह सकते हैं। तो इस एज में uh, कितने कितने काफ्स पैदा हो सकते हैं, right, around 8-10। So we have to we have to protect them, right, preserve करने की बहुत ज़्यादा जरूरत है। और ध्यान रखना है फीमेल्स ग्रुप को लीड करती हैं। अगर जो झुंड में जा रहे हैं हाथी, फीमेल्स का झुंड होगा, मेल्स इंडिविजुअल अगर आपको मिल रहे हैं, इंडिविजुअल हाथी आपने देखा है जंगल वगैरह में, तो प्रोमिनेंटली वो मेल elephants रहेंगे। They would live in isolation और एज आइसोलेटेड बैचलर ग्रुप, यानी कि मेल्स का एक छोटा सा झुंड जरूर रहता है। ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि इन चीज़ों के ऊपर भी सवाल आ सकते हैं। If I if I am not wrong, ऐसे एक सवाल आया था 2019 में आया था शायद, अगर गलत हो तो बताइएगा जरूर। तो इसी के ऊपर ऐसे ही कुछ 4 स्टेटमेंट बनाए गए थे, प्रेगनेंसी के ऊपर भी स्टेटमेंट बनाए गए थे। तो चीज़ें आपको इस तरह से पढ़नी, इसलिए मैंने आपको बताया अगर आप टाइगर रिजर्व की पढ़ाई कर रहे हैं तो जानिएगा टाइगर रिजर्व्स के बारे में, टाइगर स्ट्राइप्स के बारे में, टाइगर्स के बारे में, टाइगर की पॉपुलेशन सेंसस कैसे होते हैं, तो ये सब चीज़ें आपको जानना जरूरी होता है। Similar to that you need this particular information. इसके अलावा थ्रेट क्या है? मैंने आपको ऑलरेडी थ्रेट बता दिया है। सबसे बड़ा थ्रेट है पोचिंग और illegal trade. Poaching, illegal trade for what? For the ivory tusks of elephant. मार दिया जाता है, उसके बाद जो आइवरी टस्क है उसको कट करके ट्रेड किया जाता है। इसके अलावा अनप्लान्ड डेवलपमेंट, रिसोर्स एक्सप्लॉयटेशन आपकी चल रही है, हैबिटेट डिग्रेडेशन हो रही है because of other invasive species. इसके अलावा क्लाइमेट चेंज तो होगा ही होगा, climate change is one of the big big reasons, and because of human elephant conflict also, right. Human elephant conflict हो जाता है तो, अ, ह्यूमंस कई बार अगर elephant अटैक कर देगा तो उसके बाद पूरा झुंड के झुंड मिलकर elephant को मार गिराए, इस तरह की भी अपनी बहुत बहुत बार चीज़ें सुनी होंगी, न्यूज़ देखा होगा मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट का, उसमें human animal conflict is also very prominent. So these are the threats to the elephants. और इन्हीं थ्रेट्स से बचाने के लिए सरकार क्या कर रही है? सरकार का प्रोजेक्ट elephant चल रहा है, कई सालों से चल रहा है प्रोजेक्ट elephant सिंस 1992। अब करना क्या है? elephants को बचाना है, elephants को प्रोटेक्ट करना है, elephants के हैबिटेट को प्रोटेक्ट करना है, elephants के कॉरिडोर को प्रोटेक्ट करना है, मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट रिड्यूस करना है। साथ ही साथ अगर किसी elephant को कैप्टिव रखा है, कैप्टिविटी में उसकी वेलफेयर होनी चाहिए। जैसे कि मैंने आपको बताया 16 राज्यों में project elephant is very very active, और प्रोजेक्ट elephant को जो एक्सपर्टीज की जरूरत पड़ती है, फंड्स की जरूरत पड़ती है, वो सारी कहाँ से आती है? They come from MoEFCC। इसके अलावा प्रोजेक्ट elephant के अलावा बहुत सारी दूसरे इनिशिएटिव्स भी आ चुके हैं, जैसे कि माइक इनिशिएटिव है, MIKE monitoring of illegal killing of elephants, ये हम लोग साइट्स के साथ कोलैबोरेट करके माइक प्रोग्राम चला रहे हैं। इसके अलावा अवेयरनेस कैंपेन चलते हैं, जैसे कि हाथी मेरे साथी हो गया। प्रोजेक्ट elephant के अंडर elephant टास्क फोर्स बनाई गई है पोचिंग को रोकने के लिए, elephant टास्क फोर्स स्पेसिफिकली। अब जैसे कि मैंने आपको बताया जो तराई रीजन है, उस तराई रीजन में अभी ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा, elephant टास्क फोर्स वहां पे एक्टिव हो जाएगी, वहां पे भी elephant कॉरिडोर्स बनाए जा सकते हैं। elephant कॉरिडोर्स क्यों? जैसे कि देखिए ये हो गया एक समझ लीजिए elephant reserve या फिर elephant मूवमेंट की जगह, और ये हो गया आपका दूसरा elephant reserve. अब इन दोनों को जोड़ दिया जाता है क्योंकि elephants की मूवमेंट हो जाए, elephants की मूवमेंट हो, क्योंकि वो वॉन्डरर्स होते हैं, मीटिंग में काफ़ी मदद होती है, तो elephant कॉरिडोर्स बनाए जा रहे हैं। इंडिया में काफ़ी elephant कॉरिडोर्स अनाउंस कर दिए गए हैं। In fact wild life trust of India ने तो लिस्ट किया है 110 से भी ज़्यादा elephant कॉरिडोर्स की, तो धीरे धीरे elephant कॉरिडोर्स भी बन रहे हैं। और आपको एक और चीज़ भी ध्यान रखनी पड़ेगी, एक चीज़ एक और है specially with respect to the Terai, Terai elephant region. क्यों? क्योंकि आप अगर इस मैप में देखोगे, यहाँ पे कहाँ पे गया वो मैप, यहाँ पे, ठीक है। So if you look at this particular map, ये थोड़ा सा ट्रिकी चीज़ होगी, क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखोगे then you will get the region of Nepal. तो project elephant has to go for A better collaboration project elephant के तहत elephant टास्क फोर्स जो है हमारी, उन्हें अभी कोलैबोरेट करने का, करना पड़ेगा with Nepal. So probably a trans national elephant reserve भी हम लोग आगे चल के देख सकते हैं, इसके ऊपर आपको ध्यान रखना है। क्यों? जैसे कि मैं आपको बताया elephants आर माइग्रेटरी, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, तो कई, कई बार Nepal elephants might come into India, Indian elephants, Indian elephants might go into Nepal, तो इसके ऊपर भी ध्यान रखने की जरूरत है सरकार को। So please remember this, right. Again a very important pointer, उसके ऊपर आगे खबरें आ सकती हैं, right. So these were some of the initiatives. इसके अलावा let us just end a note on a critical idea. क्यों? ऑल दो प्रोजेक्ट elephant चल रहा है, लेकिन प्रोजेक्ट elephant के प्रति जो पैसा एलोकेट होता है वो अभी भी बहुत कम है। ये हाल ही में बताया है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ने that the funding is very very low. और आपने देखा 1992 से प्रोग्राम चल रहा है, लेकिन elephant numbers have rather been stagnant, या फिर मैं कहूंगा 2012 का जो एस्टिमेट था उससे भी कम elephants है 2017 के सेंसस में। अब ये क्यों हो रहा है? क्योंकि one of the major reasons is this particular thing, insufficient funding जाती है फॉर द प्रोजेक्ट elephant. सालाना अप्रोक्सीमेटली 35 करोड़ जाता है इसको, which is very very low than the project tiger. Tiger जो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी है वहां से काफ़ी ज़्यादा फंडिंग जाती है फॉर प्रोजेक्ट टाइगर, लेकिन प्रोजेक्ट elephant को काफ़ी कम फंडिंग जाती है। इनफैक्ट एक, एक बहुत ही छोटा सा एनेक्डोट है यहाँ पे that, uh, as a frame of reference, that means the body primarily responsible for conserving 60% of the world's elephant, क्योंकि हमारे पास ये 60% elephants है, it is just twice that of what the most expensive player gets in IPL करके बताएगा। Again very funny anecdote, IPL में जो टॉप मोस्ट प्लेयर है जो, जो ऑक्शन में जाते हैं, राइट राइट 15-16 करोड़ में तो चले आते हैं, <laughs> जस्ट उसके डबल अभी जा रहा है फॉर द elephants, ये बताया गया था। So one of the, one of the important points here for you to remember कि सरकार को प्रोजेक्ट elephant के प्रति और भी ज़्यादा फंडिंग बढ़ाने की ज़रूरत है, राइट। सो, अ, ये था हमारा डिस्कशन। ध्यान रखिएगा Terai Elephant Reserve कहाँ पे आ रहा है, दूसरा elephant reserve बन रहा है Uttar Pradesh में। इसके अलावा जो भी डेटा मैंने आपको बताया उस, उससे जुड़े हुए सवाल आ सकते हैं, एमसीक्यूज आ सकते हैं। So please make a note of that and be prepared very well. अगर elephant के ऊपर कोई भी सवाल आ जाए exam में, मैं चाहता हूं कि सभी के सभी एस्पिरेंट जो तैयारी कर रहे हैं गलती ना करें। I hope you have got enough fodder from here, right? Uh, that is it in this particular discussion. Again, happy Diwali to all of you. Please have a very good, happy and a prosperous and a safe Diwali. And if you have, if you have liked this video, you can always follow me on this particular ID, Rahul Sai Tutor. ध्यान रखिएगा दिवाली ऑफर चल रहा है, do not miss that out. Thank you for watching this video. जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।